गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? और कल आखिरी एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला जाएगा भारत और श्रीलंका के बीच में, और कल भारतीय टीम अपनी इज्जत बचाने के लिए उतरेगी। rohit sharma की जो PLAYING XI है उनके ऊपर में एक बड़ी जिम्मेदारी होगी कि कम से कम कल के मैच में जीत दर्ज करें और इस श्रृंखला को एक-एक की बराबरी पर समाप्त करें ताकि भारतीय टीम की इज्जत बचे। नहीं तो श्रीलंका की जो टीम चैंपियंस ट्रॉफी के लिए क्वालिफाई नहीं हो पाई है, वो जो टीम है वो हमसे सीरीज जीत जाएगी और ये एक आइडियल शुरुआत नहीं होगा गौतम गंभीर के लिए। लेकिन PLAYING XI को लेकर के मैंने पहले ही आप लोगों के सामने एक वीडियो बनाई थी। मैंने कहा था कि तीसरे एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में किन-किन खिलाड़ियों को मौका मिलेगा, लेकिन उसी में अब कुछ बदलाव होते हुए नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से आज भारतीय टीम ने अभ्यास किया, जिन जिन खिलाड़ियों को ज्यादा बैटिंग करने का मौका मिला, नेट में जिस तरीके से भारतीय टीम ने अपने तमाम खिलाड़ियों का इस्तेमाल किया, उसी को देखते हुए लग रहा है कि अब PLAYING XI में कुछ बदलाव और संभव नजर आ रहे हैं। rohit sharma बदलाव कर सकते हैं अपनी PLAYING XI में, और साथ ही साथ टीम के कुछ खिलाड़ी जो है इस समय इनसिक्योर्ड फील कर सकते हैं, यानी कि बवाल जो है टीम के अंदर मच सकता है कल PLAYING XI को देख करके। इसी पर यह वीडियो है, इस वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देखिएगा। चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो आप फटाफट SPORTS TALK चैनल को SUBSCRIBE कर लें, लगातार बने रहें। सबसे पहले आपको बता दें कि कल आखिरी एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच है, उसके बाद भारतीय टीम जो अपना अगला मुकाबला खेलेगी वो बांग्लादेश के खिलाफ में खेलेगी, जिसकी शुरुआत 19 सितंबर से होगी। बांग्लादेश में क्या हालात है उसे बताने की जरूरत नहीं है। बांग्लादेश की टीम भारत आएगी नहीं आएगी ये कहना भी बड़ा मुश्किल है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि कल जो आपका आखिरी एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच है उसमें शुभमन गिल और rohit sharma तो ओपन करेंगे, इसको लेकर के कोई डाउट नहीं है। शुभमन गिल आपके पास में एक ऐसे विकल्प हैं, अगर उनसे रन आ जाएं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आएंगे तो आपके पास में कोई और ऑप्शन भी नहीं है सलामी बल्लेबाज के तौर पर। 3 नंबर पर virat kohli का खेलना बिल्कुल तय है। ये पहले भी मैंने आपको बताया कि virat kohli जरूर आउट ऑफ फॉर्म नजर आ रहे हैं, 2024 में उस तरीके से रन नहीं आए हैं, लेकिन उनको आप DROP नहीं करेंगे, उनको आप टीम में जरूर रखेंगे। virat kohli आपके 3 नंबर पर खेलते हुए नजर आएंगे। लेकिन इसके बाद अब जाकर के पेंच फंसते हुए नजर आ रहा है। पहले मैं पूरी कहानी आपको समझाने की कोशिश करता हूं और इसीलिए वीडियो को आखिरी तक आप जरूर देखिएगा। अब सवाल यह है कि KL Rahul as a wicket keeper बल्लेबाज, जिनके बारे में मैंने कहा था कि वो खेलेंगे तीनों एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच, लेकिन आज ऋषभ पंत ने भी जम करके अभ्यास किया भारतीय टीम के लिए, खूब विकेट के पीछे उन्होंने मेहनत की है। और ऐसे में अब यह खबर आ रही है कि भाई पॉसिबिलिटी है कि कल के मैच में ऋषभ पंत को खेलने का मौका मिल जाए। अब ये तभी पॉसिबल है कि मान लीजिए केएल राहुल को आप ड्रॉप कर रहे हैं या फिर आप केएल राहुल को भी खिलाएंगे तो फिर श्रेयस अय्यर को आपको ड्रॉप करना पड़ेगा, या शिवम दुबे को ड्रॉप करके आप रियान पराग को भी टीम में नहीं लाएंगे, तभी तो ये कॉम्बिनेशन बनेगी, अन्यथा ये कॉम्बिनेशन कैसे बनेगा? केएल राहुल या ऋषभ पंत में से किसी एक को ही खेलने का मौका मिलेगा, लॉजिकली तो यही पॉसिबल है। और इसी पर इस समय टीम मैनेजमेंट के बीच में हाहाकार मचा हुआ है कि ऋषभ पंत को लेकर के आए या फिर केएल राहुल को लेकर के आए, क्योंकि कल हमारे लिए डू और डाई मैच है, करो या मरो का मुकाबला है, किसी भी हाल में हमें जीतना है कल के मैच में। केएल राहुल अब तक बड़े सफल रहे थे, लेकिन अचानक ही केएल राहुल दोनों मैचेस में पूरी तरीके से फेल रहे। और बात इसकी नहीं है कि सिर्फ दो मैच में फेल रहे, बात इस चीज को लेकर के है कि जब जब दबाव बढ़ा है टीम के ऊपर में, तब तब केएल राहुल ने सरेंडर कर दिया, घुटने टिका दिए। और ऐसे में फिर भारतीय टीम कहीं ना कहीं केएल राहुल से आगे सोचने के बारे में स्टेप ले सकती है। हो सकता है कि कल के मैच में आपके लिए ऋषभ पंत खेलते हुए नजर आए, जिस तरीके से आज ऋषभ पंत ने अभ्यास किया उसके हिसाब से कहा जा रहा है। तो एक ये बहुत बड़ा बदलाव भारतीय टीम कर सकती है, rohit sharma ये बहुत बड़ा एक बदलाव कर सकते हैं। और इसका मतलब ये है कि अगर कल ऋषभ पंत को खेलने का मौका मिल जाता है तो केएल राहुल फिर अब ओडीआई में भी सेकंड ऑप्शन रहेंगे, सेकंड ऑप्शन ही रहेंगे। अगर कल केएल राहुल नहीं खेलते हैं तो उनके करियर के लिए एक बहुत बड़ा झटका है और एक बहुत बड़ा फैसला ये कप्तान rohit sharma के तरफ से लिया जा सकता है। ये मैं आपको SPORTS TALK के जरिए पहले ही बता दूं। लेकिन अगर मान करके चलते हैं कि चलो केएल राहुल आपके विकेट कीपर हैं, तो ऐसे में फिर श्रेयस अय्यर का भी खेलना बिल्कुल तय है, क्योंकि मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज के तौर पर श्रेयस अय्यर को आप कम से कम कल तीसरे एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में नहीं ड्रॉप करेंगे। और rohit sharma का भरोसा श्रेयस अय्यर के साथ में है। आपको याद होगा कि श्रेयस अय्यर ने वर्ल्ड कप में एक बेहतरीन पारी खेली थी, अर्धशतक लगाया था, उससे पहले थोड़े से संघर्ष कर रहे थे और तब भी ये बात कही थी rohit sharma ने कि अगर आज श्रेयस अय्यर के बल्ले से रन नहीं आता तो भी मुझे पूरा भरोसा है श्रेयस अय्यर पर। तो यानी कि अय्यर चार नंबर पर खेलते हुए नजर आएंगे और गौतम गंभीर भी उनको लेकर के सीरियस हैं। वो जानते हैं कि स्पिनर्स के खिलाफ में अच्छे बल्लेबाज हैं, एक आध मैच में नहीं चले लेकिन जब चलेंगे तो मैच विनर खिलाड़ी हैं, इसमें कोई शक नहीं है। तो श्रेयस अय्यर आपके चार नंबर खेलेंगे। पांच नंबर पर जैसे मैंने आपको कहा कि केएल राहुल, ऋषभ पंत, कल तक केएल राहुल के बीच, केएल राहुल के फेवर में मामला चल रहा था और कहा जा रहा था कि एक मौका केएल राहुल को और दिया जाएगा, लेकिन आज जिस तरीके से अभ्यास किया है ऋषभ पंत ने, उसके बाद अगर ऋषभ पंत को मौका मिल जाए कल तो बहुत ज्यादा सरप्राइज होने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप SPORTS TALK के माध्यम से मुझसे पूछ रहे हैं तो अभी भी मैं कहूंगा कि यार अभ्यास जरूर ऋषभ पंत ने बहुत जबरदस्त तरीके से किया। तमाम मीडिया वाले कह रहे हैं कि ऋषभ पंत के खेलने के चांसेस हैं कल, लेकिन SPORTS TALK को लग रहा है कि एक और मौका केएल राहुल को दिया जाएगा, यानी कि कल भी केएल राहुल आपके लिए खेलते हुए नजर आएंगे। बट मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि ऋषभ पंत अगर खेल जाएं तो आप सरप्राइज हो जाइएगा। हो सकता है कि ऋषभ पंत को मौका मिल जाए, केएल राहुल या ऋषभ पंत में से किसी एक को खेलने का मौका मिलेगा। ऑब्वियस सी बात है, मुझे लगता है केएल राहुल खेलेंगे, लेकिन अगर ऋषभ पंत खेल जाएं तो भी मैं बहुत ज्यादा चौंकूंगा नहीं कि अरे ये तो बड़ा चमत्कारिक फैसला ले लिया, ऐसा कुछ भी नहीं है, पॉसिबिलिटी है। और उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया था कि शिवम दुबे का बाहर जाना लगभग तय है और सिचुएशन के हिसाब से मैं नहीं कह रहा हूं कि बड़े खराब प्लेयर हैं, ये हैं वो हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन चूंकि ये श्रीलंका में मैचेस है, आर प्रेमदासा स्टेडियम में, यहां पर आपको मध्यम तेज गति के गेंदबाज से ज्यादा बेहतर फायदा एक स्पिनर दे सकता है और इसीलिए यहां पर आपको लेकर के आएंगे रियान पराग को। तो उनका डेब्यू होना लगभग तय है। कल रियान पराग आपके लिए खेलते हुए नजर आएंगे। rohit sharma आइडेंटिफाई कर चुके हैं, इसमें बहुत ज्यादा बदलाव नहीं होगा। शिवम दुबे बाहर, रियान पराग अंदर आएंगे और उसके बाद जैसे आपकी टीम थी वही होगी, उसमें कुछ बदलाव नहीं होगा। अक्षर पटेल खेलेंगे, वॉशिंगटन सुंदर खेलेंगे, फिर कुलदीप यादव खेलेंगे, मोहम्मद सिराज खेलेंगे और साथ ही साथ आपके अर्शदीप सिंह खेलेंगे, क्योंकि ये आपके बेस्ट गेंदबाजी विकल्प हैं और गेंदबाजों ने आपको मैच नहीं हराया है, गेंदबाजों ने अपनी तरफ से पूरी मेहनत ही की है, बल्लेबाजों की वजह से आप मैच हारे हैं। तो बल्लेबाजी में आपको बदलाव देखने को मिलेगा। जैसे दो बदलाव मैंने कहा, शिवम दुबे की जगह पर रियान पराग का खेलना लगभग तय है। रियान पराग अपना ओडीआई मैच में डेब्यू कर सकते हैं कल। और दूसरी चीज यह है कि केएल राहुल को हो सकता है कि कल ड्रॉप कर दिया जाए। अभी भी मेरा मानना है कि केएल राहुल को मौका दिया जाना चाहिए तीसरे एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में और इस सीरीज डिसाइडर में, आई मीन टू से भारतीय टीम के लिए बहुत बड़ा मैच है, केएल राहुल पर भरोसा बना करके रखना चाहिए। लेकिन अगर कल केएल राहुल को ड्रॉप करके ऋषभ पंत को खिलाया जाता है कैप्टन rohit sharma के द्वारा, तो मैं बहुत ज्यादा सरप्राइज नहीं हो जाऊंगा और मैं ये नहीं कहूंगा कि अरे बाप रे बाप ये क्या कर दिया, ऐसा नहीं होगा, ये भी पॉसिबिलिटी है। तो ये भारतीय टीम की PLAYING XI जहां पर कि rohit sharma, शुभमन गिल, इसके अलावा तीन नंबर पर virat kohli, चार नंबर पर खेलेंगे आपके श्रेयस अय्यर, पांच नंबर पर केएल राहुल या ऋषभ पंत। पर मेरा वोट केएल राहुल की तरफ है, अभी भी एक मैच में मैं देखना चाहता हूं। छह नंबर पर आपके लिए खेलेंगे रियान पराग, सात नंबर पर खेलेंगे आपके लिए अक्षर पटेल, आठ नंबर पर वॉशिंगटन सुंदर, नौ नंबर पर कुलदीप यादव, दस पर आपके लिए सिराज और ग्यारह नंबर पर खेलेंगे अर्शदीप सिंह। ये भारतीय टीम की कल की PLAYING XI है। चैनल को अगर आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो फटाफट चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा दोस्तों।